यूटूब पे आपको ऐसे बहुत सारे वीडियोज मिल जाएंगे जिसमें किचन टोल्स का इस्तेमाल करके बड़े बनाये जाते हैं लेकिन जब बनाने की बारी आती है तो यह जब सारे टोल्स हैं वो फेल हो जाते हैं और काम आते हैं तो सिर्फ हमारी यह हाथ और आज हम इनी हाथों से एक्टम पॉफेक्ट बड़े बना कर त्यार करेंगे यहां पर आप देख सकते हैं फिर हम इसके साथ एक बहुत ही टेस्टी सा सांभर बनाएंगे इसे हम बहुत ही different तरीके से बनाएंगे और जो दोनों का combination है न वो तो एकदम best होता ही है तो आप एक बार इस तरीके से सामभर बड़ा जरूर ट्राइ कीजिएगा आपको बहुत ही ज्यादा पसंद आएगी तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं तो सबसे पहले हम उरत डाल को ओवरनाइट के लिए यहां हमने शोक करके रखा था आप चाहे तो 5-6 घंटे के लिए भी इसे शोक कर सकते हैं यह एक कप उरत की डाल है अब हम इसे मिक्सी के जार में डालेंगे और इसे एक डाम fine grind कर लेंगे यहां पर आप इसमें जितना कम से कम हो सके उतना पानी का यूज करें जब यह अच्छे से पिष्ट जाए उसके बाद हमें इसे फेटना है और इसे 5-7 मिनट के लिए हम अच्छे से फेटेंगे और या अच्छे से फिट जाए तो उसके बाद हम इसे एक बार चेक कर लेंगे तो यहाँ पीशे फिरते हुए भी हमें 5-7 मिनट हो चुके हैं तो चलिए एक बार हम इसे चेक कर लेते हैं तो अब हम एक छोटे से कटोरे में पानी लेंगे और फिर हम इसमें जैसे हम कड़ी का बड़ा बनाते हैं उस तरीके से इसमें एक बड़ा डाल कर देखेंगे यहाँ पर आप देख सकते हैं यह पानी में उपर तैर रहा है यानि जो हमारा बड़ा का मिक्षर है वो अच्छे से फुल चुका है और यह अगर जाके तली में बैठ जाता यानि जो मिक्षर है वो पूरी तरह से फुला नहीं है इसे थोड़ा और फेटने की जरुड़त है तो यहां पर हमारा मिक्षर जो है वो अच्छे से फुल चुका है इसमें हम हिंग डालेंगे साथी हम इसमें चौप किया हुआ अदरक, एक चम मजीरा, टेश्टी अकॉर्डिंग नमक, फ्रिश कटा हुआ हरा धनिया और इसमें थोड़ा सा करी पता तोड़के डाल देंगे फिर हम इन सब को अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसे ज्यादा फेटने की ज़रूत नहीं है, बस इसे मिक्स करना है उसके बाद यहां मारा जो बड़ा बनाने के लिए ये मिक्सर है, वो तैयार है इसे हम साइट में रखतेंगे इसमें मैं थोड़ा सा सामभर मसाला भी डालती हूँ, जिससे ये और भी ज़्यादा टेस्टी बनते है तो इसे हलका सा मिक्स करने के बाद हम इसे साइट में रख देंगे और अब सामभर बना लेते है तो सामभर बनाने के लिए सबसे पहले हम कूकर को गैस पे रखेंगे और इसमें एक चमच घी एड़ करेंगे घी जब हलका सा गरम हो तब हम इसमें वन थर्ड कप धूली हुई और हर की डाल डालेंगे यहापर मैंने इसे सोक नहीं किया था बस इसे धोके और इसमें एड़ कर दिया है उसके बाद हम इसे एक से दो मिनट के लिए एकदम मीडियम फ्लेम पर भूनना है इस तरीके से जो सामभर है वो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनते हैं आप ऐसे सामभर जरूर ट्राइ कीजिएगा तो एक से दो मिनटी से भुनने के बाद इसमें हम कुछ मसाले अड़ करेंगे तो मसालो में यहाँ पर हम आधे चमच हल्दी पाउडर एक छोटे चमच धनिया पाउडर और दो चमच सामच मसाला डालेंगे इसमें मैं सबजियों का यूज नहीं करती हूँ बस मैं इसमें टमाटर डालती हूँ और आप चाहे तो यहाँ वेजिटेबल एड़ कर सकते हैं पर यह बिना वेजिटेबल के भी बहुत ही ज्यादा तेस्टी बनते हैं इसमें थोड़ा सा करी पत्त डालेंगे और इसमें एक से देड़ कप पानी आइट करेंगे साथिम इसमें एक छोटे साइज का कटा हुआ प्याज डालेंगे और टेस्ट के कोडिंग नमक डालकर इसे अच्छे से मेक्स कर लेंगे और cooker का lead लगाकर इसे हम 5-6 सीटी आने तक पका लेंगे क्योंकि जो सांभर होता है वो अच्छे से गला हुआ होता है तो यहाँ पर 5-6 सीटी देने के बाद हम इसका flame off कर देंगे और इसे ठंडा होने के बाद इसका lead हटाएंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो डाल है वो अच्छे से गल चुकी है बस अब हम इसे mix करेंगे यहाँ पर आप चाहे तो इसे hand blender या फिर potato measure से भी mess कर सकते हैं तो इसे अच्छे से mix करने के बाद हम इसमें पानी add करेंगे इसे mix करने से जो प्याज और टमाटर है ना वो भी अच्छे से mix हो जाते हैं दाल के साथ और पता भी ने चलता कि हमने इसमें कुछ और भी add किया है तो यहाँ पर पानी डालने के बाद हम इसमें अच्छे से उभालाने देंगे आप अपने कॉर्डिंग इसे जितना पतला गाढ़ा चाहें वैसा बना सकते हैं पर जरतर जो सामभर है वो थोड़े पतले ही बनते हैं तो एक बार जब यह अच्छे से उभल जाएगी तब हम इसमें इमली का पल्प add करेंगे तो यहाँ पर मैंने थोड़ी से इमली को पानी में सोख करके रखा था इसे आप गरम पानी में थोड़ी दिर सोख करके रखें और फिर हमने इसका पल्प निकाल दिया है यह दो चमच पल्प हम इसमें add करेंगे यहाँ पर आप चाहे तो इसमें थोड़ा सा गुर भी एट कर सकते हैं अब एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे और 4-5 मिनट इसे और पका लेंगे तो यहाँ पर हमारा जो सामभर है वो अच्छे से पक चुका है अब हम इसे साइड में रखेंगे और इसका एक फाइनल तड़का लगाएंगे तो तड़का लगाने के लिए सबसे पहले हम एक पैन में एक चमच तेल और एक चमच घी एट करेंगे और इसमें हम एक चमच राई एट करेंगे राई को थोड़ा सा तड़कने देंगे साथी हम इसमें थोड़ा सा हिंग भी एड़ करेंगे इसे हम थोलका सा कवर कर देंगे क्योंकि इसमें से बहुत ज़्यादा छीटे ऊड़ते हैं तो जब राई का जो कलर है वो थोड़ा ब्राउन हो जाए तब हम इसमें बागे की चीज़े आइट करेंगे तो यहाँ पर हम इसमें थोड़ा सा करी पता डालेंगे यहाँ पर मैं ड्राई करी पता डाल रहे हूँ आपके पास अगर फ्रेश अवेलबल हो तो आप उसका यूज करें फिर हम इसमें तीन सुखी लाल मिर्च डालेंगे और इसे हलका सा भून लेंगे फिर हम इसमें एक चमश लाल मिर्च का पाउडर डालेंगे और यहाँ पर गैस का फ्लेम ओफ कर देंगे तब इसमें लाल मिर्च पाउडर डालेंगे साथी हम इसमें फ्रेश कटा हुआ हरा धनिया डालेंगी और तुरंथ ही इसे हम सांभर में ट्रांसफर कर देंगे तो इस तरीके से हम सांभर में इसे तड़का लगा देंगे और यहाँ पर आप देख सकते हैं यह देखने में कितना ज्यादा टेश्टी लग रहा है आप अगर तीखा बहुत ज्यादा खाते हैं तो मिर्च की क्वांटिटी अपने अकॉर्डिंग कम्या ज्यादा कर सकते हैं या फिर सांभर बनाते वक्त ही इसमें मिर्च डाल सकते हैं तो यहाँ पर तड़का लगाने के बार एक बार हम इन सब को मिक्स कर लेंगे और यहाँ पर हमारा सांभर फाइनली बनके तयार हो चुका है तो अब हम इसे साइड में रख देंगे इसे थोड़ा पतला ही बनाएं क्योंकि थोड़ी देर बाद यह गारी भी हो जाती है तो अब हम इसे साइड में रखेंगे और फाइनल अब हम बड़े बनाएंगे तो यहाँ पर बड़े का जो मिक्सेर है उसे हम एक बार फिर से एक मिनट के लिए फेट लेंगे और तब हम इसके बड़े बनाएंगे अब हम हाथों में थोड़ा पानी लगा लेंगे अच्छी क्वांटिटी में फिर हम थोड़ा सा मिक्सर लेके इसे हाथों में ऐसे टॉस करेंगे हाथों में पानी लगने की वज़े से ये बिल्कुल भी हाथों में इच्छी पकता नहीं है और इस तरीके से हम इसे बीच में होल करते हुए इसके बड़े बना लेंगे आप देख सकते हैं कितनी आसानी से ये बड़े बन जा रहे हैं तो इस तरीके से बिना किसी टूल्स के हम आसानी से बड़े बना सकते हैं और आप देख सकते हैं ये एकदम पॉफेक्ट बने हुए हैं तो यहाँ पर जो बड़े हैं इसे हम मीडियम फ्लेम पर ही फ्राई करेंगे पहले आप तेल को अच्छे से गरम हो जाने दें और जब ये बड़े डालें तो फ्लेम को मीडियम कर दें और मीडियम फ्लेम पर ही इसे पकाएं तभी जो बड़े हैं वो उपर से क्रिस्प बनते हैं और अंदर से बिल्कुल सॉफ्ट और जब ये हलका सा गोल्डेन कलर के हो जाएं तब इसे ही निकाल लें इसी तरीके से जो बागी के बड़े हैं उसे भी हम बना लेंगे बहुत ही आसान तरीके से ये बड़े बन जाते हैं हाथों में हलका सा पानी लगाएं और मिक्सर को लेके टोस करें और तब इसके बड़े बना ले तो इस तरीके से यहां सारे बड़े हैं जो वो बन के तयार हो चुके हैं अब चलिए हम इसे शर्व कर लेते हैं इसके साथ में मैंने थोड़ी सी बदाम की चतनी भी बनाई है यहां पर आप सामभर देख सकते हैं यह देखने में कितना टैम्टिंग लग रहा है और यह खाने में भी बहुत ही ज़्यादा रेश्टी है यहां पर मैं बड़े को भी तोड़ के दिखा रही हूँ आप देख सकते हैं यह अंदर से कितना अच्छा जालिदार बना हुआ है तो आप भी एक बार इस तरीके से सामभर बड़ा जरूर ट्राइ कीजिएगा आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी साती अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे ज़्यादा ज़्यादा शेर कीजिए लाइक कीजिए कमेंट कीजिए और चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लिजिए तो चलिए फिर मिलते हैं एक नए रेस्पी के साथ तब तक के लिए गुड़ बाई और टेक केर